इच्छा सक्ति हमारे जीवन में बहुत ही महत्पूर्ण भूमिका ने भाती है। अगर आपका इच्छा सकती दिर्प हो, तब आप अपने इस जीवन में जो कुछ भी चाहते हैं, जो कुछ भी आप पाना चाहते हैं, उसे आप आसानी से आकर्सित कर सकते हैं, यहां पर में अपने लाइफ के बारे में आपको बताऊंगा, हर दिन मैं ने इन चार स्टेफ्स को फॉलो किया और आज मेरी जिंदगी मेरे अनुसार है आप भी हर दिन इन चार steps को केवल 5 मिनट फॉलो करके आप अपनी किसी भी इच्छा को आसानी से मेनिफेस्ट कर सकते हैं बॉब प्रोक्टर फिर कहते हैं कि जो सीक्रेट आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ लॉफ एट्रेक्शन का उस सीक्रेट को जानने में मुझे अपने जीवन का 5 साल समय लगा जैसे कि मैंने पहले भी बताया था कि मैंने थिंक एंड ग्रोरिच की किताब पढ़कर उससे मैंने अमीर कि बनने का सीकरेट टेकनिक तयार किया है और मैं चाहता हूं कि मैं इन चार step को जो मैं फॉलो करता था उसे मैं आप लोगों तक सेयर करू इन चार steps में पहला दो steps जिनने अगर आपने फॉलो कर लिया तो बाकी के दोà steps Automatically ये ब्रह्मांड आपको पूरा करेगा अगर आपने इन दो स्टेप्स को अपने जीवन में समझ लिया तो आपके जीवन में भी Law of Universe का असर आपको जरूर दिखेगा और अंतिम में मैं Law of Attraction की एक ऐसी टेक्निक आपके साथ सेयर करने वाला हूँ जिसे आपने सुनाने होगा और अगर सुना भी होगा तो आपने ठीक से समझाने होगा इसलिए विस्तार से समझने के लिए इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहे सबसे पहले आपको अपने जीवन में एक क्लियरली डिफाइन करना होगा कि आपको exactly कितने amount of money आप चाहते हैं या कोई भी इच्छा जिसे आप चाहते हैं उसके परती आपका specific goal क्या है सबसे पहले उसे लिखे उसके बाद visualize करे कि आपके पास वो इच्छा या वो money आपके पास अपलब्द है भले ही वो आपके पस ना हो लेकिन फिर भी आप उसे अपने जीवन में visualize करे आप जो कुछ भी अपने जीवन में manifest करना चाहते हैं उसकी एक image आपके दिमाग में होना चाहिए ज़्यादा तर लोगों को ये लगता है कि subconscious mind के मुकाबले हमारे conscious mind में कोई शक्ति नहीं है लेकिन ज़रा इसे समझो कि जब आप कोई भी काम को repetition करते हो बार बार काम को दोहराते हो तो ये चीज आप अपने conscious mind के मदद से ही करते हो यहीं पर दूसरे तरीके से समझो जब कोई भी affirmations आप बार बार बोलते हो तो ये work आप अपने conscious mind के मदद से करते हो लेकिन जब आप ये work लगातार करते हो तब आपके subconscious mind में एक automatic habitual pattern यानि कि आपकी आदतों में बदलाव आते हैं क्योंकि आपको ये पता होना चाहिए कि आपके subconscious mind की खुद की कोई भी इच्छा शक्ति नहीं है और ज़्यादतर लोग यहीं पर समझने में गल्ति करते हैं लोग ये समझते हैं कि हमारा subconscious mind ही हमारे जिवन में काम करता है हमारे इच्छाओ को पूरा करता है लेकिन लोग ये नहीं समझते हैं कि हम अपने subconscious mind तक अपने इच्छाओ को कैसे भेजूँगा स्टार्टिंग का कोई भी काम आपको अपने conscious mind के साथ ही करना है जब आपको कोई लेच्च को भाना होगा उस वक्त आप उस लेच्च के बारे में सोचेंगे तो ऐसा नहीं है कि वह तुरंत ही आपके सबकॉंसेस माइंड में चला जाएगा आपके सबकॉंसेस माइंड को रिप्रोग्राम करने में समय लगता है जब आप अपने गोल्स के प्रती बार-बार दो रहाते हैं, बार-बार रेपेटेशन करते हैं, चाहे वो बोलकर हो, या लिखकर हो, या इमेजिनेशन करके हो, जब आप इसे बार-बार करते हैं, अपने conscious mind के मदद से, तब आपके विचार आपके subconscious mind में चाहता है, इसलिए point उसे लिखकर बनाओ, अपने desires को नोटबुक में लिखे, ताकि उसे आप बार-बार दोराएं, और वही चीज आपके conscious mind के द्वारा आपके subconscious mind में चला जाएगा, क्योंकि हमारा subconscious mind सभी बातों को accept करके याद रख लेता है, और उन विचारों को, उन belief system के अनुसार, हमें उस तरह की feelings और emotions मासूस कराता है, और उसी प्रकार के लेक्ष को हासिल करने में हमारी मदद करता है, पॉइंट नमर टू, देखे, जैसे कि मैंने पॉइंट नमर वन में बताया, कि सबसे पहले आपको अपने जीवन में idea को develop करना होगा, उसके साथी साथ आपको imagination create करना होगा, जब आपने ये काम कर लिया है, तब आपको अपने idea के प्रती, अपने goals के प्रती या आपने जो image create किया है, उनकी प्रती आपको emotionally involved होना होगा, यानि get emotionally involved with the idea or image you create, एक research में पता चला है, कि हमारे दिमाग में हर दिन साथ हजार से लेके सत्तर हजार thoughts आते हैं, लेकिन एक वाले बात ये है, कि इतनी विचार आने के भावजूद भी, हम किसी भी विचार को manifest नहीं कर पाते हैं, विचार आते हैं और चले जाते हैं, और हम सिर्फ सोचते रह जाते हैं, बाब प्रोक्टर बताते हैं, कि जिन विचारों के साथ हमारे जीवन में हमारी feelings और emotions के बल होता है, और उसी तरह की विचार हमारे जीवन में बहुत ही जल्द manifest होता है, जिसमें हम emotionally connect होते हैं, जिसमें हमारे thoughts, emotionally alignment मनाते हैं, इसलिए आपको अपने जीवन में ये चीज़ दियान रखना होगा, कि आपके पास जो भी विचार है, जिस तरह के विचार आप अप की गारी इच्छा और भावना जुड़ी होनी चाहिए, एक किताब है Psycho Cybernetics, जिसमें Dr. Maxwell ने लिखा है, कि हर दिन केवल 5 मिनट के लिए आखे बंद करके, मान लीजिए कि आप अपने जीवन में जिस भी इच्छा को manifest करना चाहते हैं, उस इच्छा को manifest करना संभाव है, और इस चीज को अपने जीवन में आकरशित करने के लिए, यानि हासिल करने के लिए, आपको गारी इच्छा जागरित करनी होगी, जाहिट से बात है, आपकी इच्छा जब गारी होगी, उस वक्त आप उन इच्छाओं के प्रती हमें इसा खुसी महसूस करेंगे, और अगर आ आप मैनिफेस्ट करने के बाद भविश्य में जैसा महसूस करेंगे, आपको उस वक्त वैसा महसूस करना है, यानि आपको ठीक तरीके से विजुलाइजेशन टेक्निक का उप्योग करना है, और हर दिन केवल पांच मिनिट के लिए उतनी दिनों तक ही करना है, जब तक कि आपके दिमाग में उस इच्छा के प्रती, जितने भी नेगेटिब थोर्ट से वो बिल्कुल शमाप्त नहीं हो जाते हैं, तब तक आपको विजुलाइजेशन टेक्निक का उप्योग करते रना होगा, ताकि आपके थोर्ट्स, आपके विचार सही तरीके से आपके सबकॉ माइड तक पहुँच सके, तीसरा है, अपने वाइब्रेसंस को बदलो, यानि चेंज योर वाइब्रेसंस, आपने अक्सर ऐसा देखा होगा, कि जब भी आपको परिच्छा में पास हो जाते हैं, या कोई भी चीज को एचीव कर लेते हैं, उस वक्त आपकी फिलिंग्स जै पास किया था, या आपने जब अपने गोल्स को एचीव किया था, उस वक्त आपने कैसा फिलिंग्स किया था, कैसा महसूस किया था, उस वक्त आपके भी तर के जो वाइब्रेसंस थे, वो वाइब्रेसंस, हमेशा पॉस्टिव वाइब्रेसंस होता है, और जब आपके भी के vibrations positive होंगे उस वक्त आपके विचार में एक अद्बुच शक्ति होगी जो कि ज्यादा chances रहेंगे कि वो विचार आपके subconscious mind तक पहुँश सके और आपको एक बात पता होने चाहिए कि कोई भी विचार जब आपके subconscious mind में चली जाती है तब आपको उस विचार के प्रतित जो भ opportunities मिलते रहेंगे ताकि आपकी इच्छा बहुत ही जल्दी मैनिफेस्ट हो सके पॉइंट नुमर फोर आप वैसी चीज़े ही आकर्शित करते हैं जैसे कि आप होते हैं जैसी दुनिया आपके भीतर होती है वही चीज़े आप बहारी दुनिया से आकर्शित करते हैं यानि attract what you are in harmony with अपने goals के परती clear intentions रखा उसके बाद उसके परती emotions को जोड़ा फिर अपने vibrations को ठीक किया तो जब आपकी vibrations जैसी बनती है उस तरह की उर्जा आप इस ब्रह्मान को छोड़ते हैं और law of attraction के नसर ये ब्रह्मान भी in return उसी तरह की उर्जा आपके जीवन में देती है यानि ये आपकी जीवन में आउसर के रूप में opportunities के रूप में या कुछ संभावनाओं के रूप में दिखती है जैसे आप कहीं काम कर रहा है तो वहाँ पर आप उस तरह के लोगों से मिलेंगी जो आपसे बहुत ही खुस होगा आपके काम से बहुत ही खुस होगा और उन्हीं के मद investment कर रहे हैं तब आपका दिमाग आपका idea उस वक्त ठीक से काम करेगा ताकि आपका investment सही जगह पर हो सके और इस परकार आपकी इच्छा बहुत ही तेजी से manifest होती है और इसी point से आपको एक law of attraction का बहुत ही बड़ा secret मिलता है कि ज्यादतर लोग सिर्फ यही सोचते हैं कि आप चाहते हैं लेकिन वहां पर यह नहीं समझते हैं कि आप जिस चीज को आकरशित करना चाहते हैं आप उस तरह बंते चले जाते हैं मतलब आप अपने जीवन में जो भी चीज आकरशित करते हैं आप वही चीजों को आकरशित करते हैं जैसे आप होते हैं और जिनके साथ आप हार्मनी में होते हैं जिस तरह के feelings और emotions को आप अपने जिवन में मसूस करते हैं आप अपने thoughts के परती, अपने desires के vibrations के साथ अपने भीतर के vibrations के alignment में हो जाते हैं क्योंकि जिस भी इच्छा को आप manifest करना चाहते हैं वो इच्छा आपके जिवन में आपके conscious mind में हमेशा बैटी हुई है क्योंकि आपने अपने जिवन में repetition का अपयोग किया है अपने visualization को, writing technique को आपने बार बार किया है इसके वज़े से ये आपके conscious mind में हमेशा बैटी हुई है और आपके conscious mind के वही विचार आपके subconscious mind में चली जाती है और जो विचार आपके subconscious mind में बैठा हुआ है आप उसी तरह के इंसान है और केवल वही विचार के alignment में बस्तुई आपके जिवन में manifest होते हैं चाहे वो धन हो, पैसा हो या खुसी आप सभी चीजों में abundance को पाते हैं और ये सारी चीजे आपको ब्रह्मान लगतार देता रहता है और इसी तरह से law of attraction खाम करता है अब जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि आपको सिर्फ दो steps को follow करना है पहला, आपको अपने जिवन में एक goals को, एक intention को, एक इच्छा को, अपनी चाहत को ठीक तरह से clear करना है कि आपकी इच्छा, आपकी चाहत क्या है और दूसरा, उसके प्रती, आपको visualize करना है साथी साथ अपने emotions को जोड़ना है, अपने feelings को जोड़ना है और उसके बाद अपने काम में लग जाना है फिर आगे का काम, ये पूरा ब्रह्मान का है law of attraction और law of vibrations के अनुसर, ये law of universe हमेशा काम करता रहेगा क्योंकि जब आपके विचार अच्छे हो जाएंगे, फिर आप जब काम में लग जाएंगे उस वक्त उन विचारों के पृति, आपके भीतर एक हमेशा positive vibrations बनता रहेगा और आप लगातार इस ब्रमान को उर्जा छोड़ते रहोगे और law of attraction 24 hour हमारे जिवन में काम करता है और जिस तरह की उर्जा आप ब्रमान में छोड़ते रहेंगे ब्रमान भी आपको similar तरह की उर्जा आपके जिवन में देता रहेगा जिससे आपका जिवन बदल जाएगा दोस्तो इस वीडियो से आपने क्या सीखा एक कमेंजरों कीजिएगा और इसी तरह के वीडियो लगातार पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरू दबाएगा ताकि आप मेरे आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन्स लगातार पास के